Hello friends, आज हम बात करेंगे M M R vaccine के विषय में। M M R यानी Measles, Mumps, Rubella, इस वैक्सीन के विषय में हम बात करेंगे। तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इसके कितने डोजेस की ज़रूरत है। जो सरकारी कार्यक्रम में Measles वैक्सीन या एम आर वैक्सीन देते हैं, वो बाहर जो मिलता है M M R vaccine उससे कितना अलग है। क्या M M R vaccine और ऑटिज़्म के बीच में कोई रिलेशन है या नहीं है। किसी वजह से अगर बच्चे को शुरू में सिर्फ Measles का वैक्सीन मिला था और एम एम आर नहीं मिला था तो क्या अब वो ले सकता है। इसके अलावा कि जो Mumps है, यानी जो हम कहते हैं, जिसे हम कनफेड़ या कहते हैं हिंदी में, तो वो कितनी डेंजरस बीमारी है या ऐसी कुछ बात नहीं है। और ऐसे ही Rubella जो है वो बच्चों में कितनी डेंजरस है, वो एडल्ट्स में कितनी डेंजरस हो सकती है। इन डिफरेंट पॉइंट्स के ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। आपके YouTube channel joyful parenting with doctor Timir में आप सभी यंग पेरेंट्स का स्वागत है। तो दोस्तों, सबसे पहली बात कि इसमें कितने डोजेस की ज़रूरत होती है। तो जो M M R vaccine है इसमें तीन डोजेस की ज़रूरत होती है। पहला टीका आपका नौ महीने पे लगता है, दूसरा पंद्रह से अठारह महीने के बाद, फिर एक और बूस्टर जो सेकंड बूस्टर है वो आपका चार से छः साल के बीच में लगता है। तो टोटल तीन डोजेस होते हैं। अगला क्वेश्चन कि हम जो गवर्नमेंट में जो मिलता है, पहले Measles वैक्सीन मिलता था, अब एम आर वैक्सीन मिल रहा है, तो उसमें और जो बाहर मिलता है M M R vaccine उसमें क्या फ़र्क है। तो दोस्तों इसमें फ़र्क जो है एम Mumps यानी कि जो कन्फेड जिसे हम कहते हैं उसका है। तो ये गवर्नमेंट वाले जो वैक्सीन है उसमें वो कवर नहीं होता, जो कि बाहर मिल सकता है आपको। आ, पहले प्लेन Measles मिलता था, उसमें Rubella भी कवर नहीं था, लेकिन अब गवर्नमेंट में जो मिलता है उसमें Rubella कवर्ड है। अगेन बहुत ही अच्छी बात है ये। दोस्तों कई पेरेंट्स ये जानना चाहते हैं कि पहले ऐसा सुनने में आता था कि एम एम आर का टीका लगने के बाद बच्चे में ऑटिज़्म के लक्षण दिखने लगते थे या ऑटिज़्म की संभावना बढ़ गई एम एम आर टीके के बाद, तो इस बात में कहाँ तक सच्चाई है। ये डेफिनेटली एक रिसर्च का विषय था दोस्तों, लेकिन कई सालों की रिसर्च के बाद भी ऐसा कोई एसोसिएशन नहीं मिल पाया है एम एम आर के टीके और ऑटिज़्म के बीच में। तो आप लार्जली ये सोच सकते हैं कि ये एक एकदम सेफ वैक्सीन है जिसका कि ऑटिज़्म के साथ कोई रिलेशन नहीं है। कई पेरेंट्स ये जानना चाहते हैं कि भाई मेरा बच्चा तो अब स्कूल जाने लगा है और बचपन में तो इसे सिर्फ Measles का ही टीका मिला था, तो क्या अब मैं एम एम आर का टीका ले सकता हूँ? तो आंसर है कि बिल्कुल आप ले सकते हैं। आप अब भी दो टीके ले सकते हैं चार हफ्ते के अंतराल पे। तो अगेन आपका Measles, Mumps, Rubella पूरा आपका कवरेज रहेगा पूरे तौर पे। दोस्तों कई पेरेंट्स ये सोचते हैं कि जो Mumps या कन्फेड है ये एक मामूली बीमारी है, तो इसके लिए हमें इतना परेशान होने की क्या ज़रूरत है। तो दोस्तों इसको हम मामूली बीमारी समझने की गलती ना करें, क्योंकि ये शुरू में हो सकता है मामूली बीमारी हो, लेकिन इसके जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो मामूली नहीं हैं। जैसे कि ये एसेप्टिक मेनिंजाइटिस यानी दिमागी बुखार कर सकता है, ये ऑर्काइटिस भी कर सकता है, यानी जो टेस्टिस में एक इन्फ्लेमेटरी कंडीशन पैदा कर सकता है जो कि बाद में इनफर्टिलिटी के रूप में दिखता है हमें। ट्रांसवर्स माइलाइटिस यानी नसों में एक कमजोरी आ सकती है और पैंक्रियाटाइटिस भी हो सकती है। तो ये तमाम कॉम्प्लिकेशन Mumps के हैं। Mumps as such may be not so dangerous, लेकिन उसके complications are definitely very dangerous.
अगला जो है Rubella, जिसे कि हम जर्मन Measles कहते हैं, तो इसमें ये इसमें इतना हमें घबराने की क्यों ज़रूरत है, ये तो जस्ट एक मामूली से रैशेस ही आते हैं। तो दोस्तों उस वक्त बिल्कुल सही बात है कि हमें जो एक्यूट कंडीशन जो होती है उसमें ऐसे कोई चिंता की बात नहीं होती, मामूली से रैशेस आते हैं। लेकिन अगर ये यही बीमारी अगर प्रेगनेंसी के वक्त हो जाए तो इसके कॉम्प्लिकेशन बहुत ज़्यादा होते हैं। फीटस जो है, जो जो माँ के अंदर जो बच्चा पल रहा है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टेड होता है, उसमें कार्डियक डिफेक्ट्स आते हैं, मतलब दिल की बीमारी आती है, उसका साइज़ ठीक से नहीं बढ़ता और उसे जन्म से ही मोतियाबिंद भी होता है, जिसे हम कंजेनिटल Rubella सिंड्रोम कहते हैं। तो इस तरह के कई कॉम्प्लिकेशंस हैं, इसलिए बेहतर यही होता है कि एडल्ट्स में ना हो, तो इसलिए हमें Rubella से भी बचने की ज़रूरत है। तो दोस्तों आज हमने जाना कि M M R vaccine क्या होता है, इसके कौन कौन से हिस्से होते हैं और क्यों ये बहुत मामूली से दिखने वाली बीमारियों से भी हमें बचने की ज़रूरत क्यों है। आ, मैं उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हुई होगी। तो आपके बच्चे को अगर एम एम आर नहीं लगा है, सिर्फ Measles ही लगा है, तो आप अपने पीडियाट्रिशियन से बात करके उसे पूरा कवरेज अब भी करा सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।